Alaikum. I'm Dr.Ammara Ramish and welcome back to my channel. और आज की वीडियो बहुत ही इंटरेस्टिंग और मज़े की होने वाली है उन लोगों के लिए जो लोग sajal aly और ahad raza mir के फ़ैन हैं और उनके Drama Ye dil mera को बहुत शौक़ से देखते हैं मेरी तरह। और इस ड्रामे का रिव्यू मैं इसलिए करना चाह रही हूँ क्योंकि इसका बहुत ही डीप कनेक्शन है आम, मेरी फ़ील्ड के साथ। लाइक इसमें Psychological issues को बहुत अच्छे तरीके से डिपिक्ट किया गया है। Um, जो मेन करेक्टर्स हैं sajal aly का और ahad raza mir का, they both are facing psychological issues due to their childhood traumas and memories. आप देख सकते हैं कि सजल uh, यानी ऐना के बचपन में भी uh, उसकी जो चाइल्डहुड मेमोरीज़ हैं वो ट्रॉमेटिक हैं और प्रॉबेबली um, उसकी मदर का मर्डर हुआ और उसके फादर ने किया और वो शायद कुछ धुंधली सी यादें या कुछ शकूक शुबहात उसके जहन में हैं जो कि बड़े होके उसको सुकून से नहीं रहने देते और nightmares की फॉर्म में उसको तंग करते हैं और फिर उसको बहुत से phobias और फियर्स भी हैं, जैसे उसको तंग जगहों का खौफ है, डर है, उसको तंग जगहों पे पैनिक अटैक्स होने लग पड़ते हैं। Like she is experiencing obviously इस तरह के प्रॉब्लम्स होते हैं उन बच्चों के साथ बड़े होकर भी कि जिन्होंने अपने बचपन में कोई ट्रॉमा देखा हो, कोई इस तरह की नेगेटिव यादें या तकालीफ जुड़ी हुई हों जिनके बचपन के साथ। और आगे चल के जैसा कि आप देख सकते हैं कि सजल के यानी ऐना के फादर का रोल मीर फारूक जो प्ले कर रहे हैं, he is a very over protected father. एक बहुत ही ज़्यादा ख़याल रखने वाला, ख़याल क्या रखने वाला बल्कि हर चीज़ में ओवर सेंसिटिव, ओवर प्रोटेक्टिव। तो ऐसे पेरेंट्स भी बच्चों की ग्रोथ में हिंड्रेंस डालते हैं। लाइक बच्चों को आज़ादी से ग्रो नहीं होने देते, अपने ऊपर डिपेंडेंट रखते हैं। और ना सिर्फ ये कि बच्चे अपनी आज़ादी से अपने पर फैला के उड़ना नहीं सीखते, वो अपने आप को ठीक तरह से ग्रो भी नहीं कर पाते। उन्हें अपने टैलेंट्स का, अपने अपने ऊपर यकीन नहीं होता ऐसे बच्चों को। पेरेंटिंग के बारे में भी बताया गया है कि ओवर प्रोटेक्टिव पेरेंट्स अपने बच्चों को किस तरह से डिपेंडेंट रखते हैं अपने ऊपर और उनको एक तरह से क्रिपल्ड कर देते हैं, जो कि वो नहीं जानते। वो अपनी तरफ से प्यार का इजहार कर रहे होते हैं, लेकिन वो प्यार का इजहार बच्चों के लिए नुकसानदेह साबित होता है। फिर इसके साथ साथ इस Drama में बताया गया कि Mental health के हवाले से किस तरह से हमारे माशरे में एक Taboo समझा जाता है इसको। लाइक अगर आपको पता चले कि किसी के साथ कोई मेंटली कोई प्रॉब्लम है, किसी को कोई पैनिक अटैक्स होते हैं या कोई फोबिया है या किसी भी किस्म का कोई स्ट्रेस है, डिप्रेशन है, एंजाइटी है, और वो किसी Psychologist को या Psychiatrist को विज़िट कर रहा है, तो लोग उसको बड़ी मशकूक नज़रों से देखते हैं कि वो पागल है, आ, वो इनसेन है, वो एबनॉर्मल है, वो दूसरे लोगों की तरह नहीं है, वो उनसे अलग है। और इस तरह से लोग इस Taboo की वजह से दूर होते चले जाते हैं उन लोगों से। इस Drama में भी आपने देखा होगा कि ऐना अपने इन तमाम फियर्स का, जो उसको फोबिया है, उनका इजहार अपने किसी दोस्त से नहीं करती, इस डर से कि दोस्त उससे दूर हो जाएंगे, उससे प्यार करने वाले उससे दूर चले जाएंगे। तो ये हमारे माशरे में एक बहुत ही आ, क्या कहना चाहिए कि अलमिया है कि अवेयरनेस नहीं है इस बारे में। जिन लोगों के साथ Psychological issues होते हैं, बजाय उनको ज़्यादा तवज्जो दे के, उनसे प्यार करके, आम, उनकी केयर करके उस चीज़ को ठीक किया जाए, हमारे माशरे में ऐसे लोगों को बड़ी अजीब नज़र से देखा जाता है कि ये Psychologist को इसलिए विज़िट कर रहा है कि ये पागल है। और ये रवैया ऐसे लोगों की मुश्किलात में इजाफ़ा कर देता है और उनकी प्रॉब्लम को मज़ीद वर्स कर देता है। तो जहाँ ये Drama बहुत डीप मीनिंगफुल मैसेज दे रहा है Mental health, psychological problem से रिलेटेड, वहाँ इस ड्रामे की बहुत सी लेयर्स हैं और इसके करेक्टर्स, जैसे अमान का करेक्टर है, उसकी भी बहुत से शेड्स हैं और मीर ज़मान के, मीर फ़ारूक ज़मान के भी बहुत से शेड्स नज़र आते हैं आपको।
तो ये Drama एक बहुत मज़े का Drama है जिसमें रोमांस भी है। शुरू में तो हमें लगता है कि शायद ये कोई romantic Drama है, इसमें रोमांस भी है, thrill भी है, ट्रेजिडी और suspense बहुत ज़्यादा है, क्यूरोसिटी, मिस्टीरियस सा Drama है। हर आने वाली एपिसोड अपने अंदर बहुत कुछ छुपा के रखती है। हर एपिसोड का एंड ऐसे मिस्टीरियस नोट पे एंड होता है कि बंदा सोचता रह जाता है कि कैसे अब ये सब कुछ डिस्क्लोज़ होगा। Sajal ने बहुत अच्छे तरीके से इस कैरेक्टर को निभाया, बहुत ही अच्छे से, आ, जैसा कि एक आ, मासूम सी लड़की और वो phobias से लड़ती हुई और अपने nightmares से लड़ती हुई दिखाई है, और वो किस तरह से आ, आ, कितनी डिवोटेड होके प्यार करती है। और इसके साथ साथ इसी तरह से अहद का अमान का जो कैरेक्टर है उसके बहुत से शेड्स हैं। जब शुरू में दिखाते हैं कि वो ऐना के साथ इन्वॉल्व होता है, लेकिन फिर जैसे जैसे उसके दूसरे डार्कर शेड्स सामने आते हैं कि किस तरह वो उसको उन तमाम यादों को रिलीव कराना चाह रहा है। शादी के बाद जैसे वो हनीमून पे उस जगह पे जाते हैं, उस कॉटेज में जहाँ पे वो तमाम उसकी यादें हैं, और वो ऐना को वो तमाम चीज़ें डिलिबरेटली याद करवाना चाहता है, उसकी मेमोरी में से उनको शेक करना चाहता है। तो ये मैं कहना चाहूँगी कि farhat ishtiaq ने बहुत ही खूबसूरत लिखा है। इसको इतना डीपली सर्च करके Psychological issues को और उन करेक्टर्स को साइकोलॉजिकली बहुत अच्छे तरीके से उजागर किया है। उनके अंदर एक एक शेड ऐसा दिखाई देता है, कभी लगता है बहुत मासूम है, कभी अमान का करेक्टर लगता है कि बहुत ज़ालिम है, कभी लगता है कि बहुत मज़लूम है। बड़ी खूबसूरत सा ये शो उन्होंने तरतीब दिया। अच्छा, ahson talish की डायरेक्शन बहुत खूबसूरत थी, जिसमें तमाम करेक्टर्स एक दूसरे के साथ ऐसे जेल इन होते हैं कि बंदे को लगता है कि ये Drama नहीं, ये हकीकत है। यकीन करें, the latest episode of Ye Dil Mera, उसमें ऐसा लगता ही नहीं था कि Sajal और Ahad एक्टिंग कर रहे हैं। It was like they are really feeling that pain. वो पेन उनकी आंखों में दिखाई देता था कि प्यार के बावजूद जो दुख था, जो दर्द था, वो लफ्ज़ों में नहीं बल्कि उनके एक्सप्रेशंस में, उनकी आँखों में, उनके बॉडी जेस्चर्स, बॉडी लैंग्वेज में दिखाई देता था सब। तो आने वाली एपिसोड्स और ज़्यादा, इससे भी और ज़्यादा थ्रिलिंग होंगी, suspense से भरपूर होंगी और अपनी ऑडियंस को आ, अपने हिसार में जकड़े हुए होंगी। I hope सब लोग बहुत इन्जॉय करेंगे। और hats off to Sajal Aly, Ahad Raza Mir, Adnan Siddiqui and writer Farhat Ishtiaq और डायरेक्टर ahson talish. Um, बहुत ही ज़बरदस्त Drama है और um, tanhaiyan और अनकही की याद दोबारा कर देता है। बहुत सालों बाद ऐसा कोई Drama कि जिसका पूरे हफ्ते इंतज़ार रहता है। बहुत ही खूबसूरत Drama है। तो I hope आप लोगों को ये रिव्यू बहुत अच्छा लगा होगा। जो लोग साइकोलॉजिकल एस्पेक्ट्स को बहुत डीपली स्टडी करते हैं उन्हें बहुत पसंद आया होगा। तो अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है तो इसको लाइक कीजिएगा और इसको शेयर कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल नहीं भूलिएगा। Thank you so much. Allah.